टीचिंग के सभी एक्जाम की तैयारी के लिए और सभी सब्जेक्स पढ़ने के लिए सब्सक्राइब करें अड़ा 247 टीचिंग एक्जाम और बेल आइकन जरूर दबाएं अड़ा लाइए कि जल्दी से तो अड़ा न्यूर्ण बैएंड वेलकम आन एर चानल टीचर्स अड़ा तो वी कि काफी बच्चे उनलाइन हैं और काफी बच्चे बोर्ड रहें माम आजाए जल्दी से तो आगए यार आगए हम जल्दी से आगए दिपेश पुजाजती शिखा नर्गेस मॉनिका और कौन-कौन है रिश्व पांडी जी है यहाँ पे किरन चौधरी है मॉनिका सिंग भी है अमित कुमार है स्नेहा है और काफी बच्चे जो है हमारे ओनलाइ आज चुके हैं साब सभी का बहुत-बहुत स्वागत है यहाँ पे जो आपका इडियम का सीडी सच चल रहा है जिसके अंदर हम मोस्ट इंपोर्टेंट इडियम सिहां पे क्लास के अंदर कर रहे हैं तो प्लीज फोकस ओन दोस इडियम साकिए अप अच्छे से इडियम समध सकते हैं क्योंकि यह आपको सारे आपके competitive exams में काम में आने वाले हैं इडियम से आपके NBS, KBS, DSSS भी में पूछे जाते हैं बेसिक इडियम सापके UPTAT, CTAT में भी पूछे जा सकते हैं और इसके अलावा अगर आप आगे entrance exams के और तयारी करते हैं तो English के paper में अगर English का Stars can't shine without darkness, obviously, तो जब भी अपके life में tough times आते हैं, bad times आते हैं, so you don't have to be stressed out, you just have to think that just stars है, वो तभी shine करते हैं जब dark times होते हैं, so basically, जो हमारे बुरे दिन हैं उसमे भी हमें यह नहीं सोचना चाहिए, कि अपकुछ नहीं हो सकता, but still we can shine in those times as well, so यह चोटा सा मोटिवेशनल कोट ह आप सभी के लिए कि जैसी भी situation हो, जो भी situation हो, उसके अंदर you can fight, you can come back, you can smile and shine back, alright, चलिए, let us go to the next slide, the next slide is completely there for you all, which is a festive offer, okay, that is a basically a festive offer for you all, biggest student carnival, यह पूरा मन्त भाई, बहुत सारे festivals हैं, so यह सारे festivals का एक important आप सभी के लिए लिए लाया है, जिसमें एक तो सबसे important चीज यह है कि 40% off है हमारे सारे products के पे, but उससे भी ज्यादा important चीज है, prices were 30 lakhs waiting to be won, so basically iPhone 11 है और बहुत laptops है, इन सब आपको prices मिलेंगे, हर अपने lucky draw निकलेगा, जो भी इनसान, जो भी इनसान खरीदेगा अड़ा के app store से, जो की नीचे लिखा है store.adda 247.com, जाओ इस पे, कुझो भी आप आप teaching exam की तिहारी कर रहे हो, तो आप प्ली सारे उसकी products खरीदिये, test series लो, ultimate का बाच चल रहा, you can take that batch as well, and वो उसमें से पूरे, आपको कुछ ना कुछ तो मिले गई, इसके अलावा, weekly basis पे lucky draw निकलेगा, जिसके अंदर बहुत सारे exciting prices, आप सभी के लिए, जरूर से निकलेंगे, so make sure you do that, because we are celebrating 10 crore students, चली, computer ji, हमारा 40 seconds का टामरा, आप सेट कर दीजे पहले, because we'll be doing how many questions, we'll be doing 5 questions, 5 questions करेंगे आप सभी, और 5 questions के answer आपको देने है, 5 idioms है basically, वो idioms जो आपके day to day life में बहुत बहुत जादा important है, और जिनको आप बोलत कर सकते हैं, हम बोलेंगे, computer ji ko, कि भई हमारी first slide, first question display करेंगे, with 40 second timer, timer can be set aside, मता थोड़ा सा, left side में, to kill in cold blood, to kill in cold blood, इस idiom का meaning क्या होता है, to kill unconsciously, to kill unintentionally, बिना किसी intention के, to kill deliberately, मतलब किसी को जबर दस्ती मारना, या to kill aimlessly, बिना कोई aim के, but then you are killing that person. हाँ जी, play store में भी है, बिलकुल है किरन, ये app है, अद्दा की, you can download the app, और वहां के थुरू भी आप खरीच सकते हैं, बिलकुल. कुछ और लेलो, थोड़ा सा, ये तो festival मानत है, इस ही में मिलेगा. So tell me the answer, to kill in cold blood, what does it mean? To kill in cold blood का मतलब क्या होगा? Answer, it's to kill deliberately, Amrita, you're the first one to answer, and you have answered it, correct. मतलब जबर्दस्ति किसी को मारना. cold blood लिखा है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, to kill zabardustि, जबर्दस्ति आप किसी को मारते हो, so to kill deliberately, it means to kill in cold blood. Next question please, with the timer. To get the lion's share, to get the lion's share, क्या होगा? To get the lion's share. To get the lion's share, मतलब जबर्दस्ति को मिल जाना, बहुत सारा हिस्सा जब आपको मिल जाता है, so इसका मतलब होता है, to get the lion's share. Next question please, with the timer. This is out of question. यह बहुत सिंपल है, यह बहुत बाहर आता है, और यह हम हमारी day-to-day vocabulary में भी बहुत बाहर यूस करते हैं. This is out of question. What will come here? This is out of question. मतलब मेरे दिमाग के बहार है, मुझे इसको कुछ समझ में नहीं आएगा, मतलब इसस इंपॉसिबल, कोई चीज इंपॉसिबल होती ही, मतलब, that thing is out of question. Next question please, with the timer. Do answer it first. There are so many students watching, but then there are very less who are answering. सभी answer लिखे, please, कोशिश करें, और सेशन को like करें ज्यादा से ज्यादा, वो thumbs up button होता नहीं सु प्रेस करके like जरूर से करते रहो. और इस सेशन को भले ही खतम वनने के बाद, बट शेर्ज दरूर से करिएगा. The work is up to the mark. ये भी बहुत common idiom है. 4th would be, the work is poor, खराब तो है नहीं, up to the mark मतलब एक स्टांडर पे है. ठीक है, last question please with the timer. This is a cock and bull story. क्या होगा ये? This is a cock and bull story. Interesting है, detective है, relevant है, या फिर अबसर्ट है. अबसर्ट मतलब एचीव सी है. The answer is, this is an absurd tale. जो अजीब सी कहानी है, उसको बोलते तक, this is a cock and bull story. जिसमें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा. और सब कुछ क्या है? अजीब सा है, डी नहीं होगा, रेलिवंट स्टोरी के लिए नहीं आता है. This is for an absurd tale. So, basically, to kill in cold blood, क्या था बसीकिली हमारा? To kill deliberately. फिस सकंड क्या था हमारा? To get the lion's share, मतलब, to get the major share. थर्ड क्या था हमारा? भाई, इस आप बस्टोर्ट मतलब, this is impossible to understand. The fourth one was, this is up to the mark. मतलब, इस बस्तandard level पे है. And the last one was, this is a cock and bull story, which means the thing is really absurd. Come on, tell me your scores first, जितने भी जने हैं. And do share the session after the session finishes. Because these are basic idioms which you use in your day-to-day life. And this will help you in your exams to get clear. Basically, आपको यह सारे आपने ग्जाम्स में बहुत अच्छी तरे के साप इसम को यूस कर सकते हैं. एक्जाम्स में आप इनको कड़के, अच्छे से पढ़के समझके, आप अपने ग्जाम्स को clear भी कर सकते हैं. So, session को जरूर से देखना. And thank you so much. See you in my class of UPTET. सुभर दस बज़े जहापे आपके parts of speech के questions होगे बहुत सारे. Thank you so much. See you in my next class at 10 a.m. Keep smiling and have a great day. Keep smiling and have a great day. Thank you.